ओम सिरी गने सायनम दोस्तू एस्ट्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हर दिक स्वागत हैं दोस्तू आज इकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आठ नवंबर मंगलवार के राशी फल के बारे में कीह दिन करक राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थगी महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को रिवी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सस्क्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंच सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा करकराशी वालों के लिए मंगलवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजटिव रहने वाला है दोस्तो आज प्रकरती आपका भरपूर साथ दे रही है कोई लाबदायक और महत्पपूर्ण सवाचार मिलने से आप स्वैम को आत्मबल और भावनात्मक रूप से बहुत अधिक शशक्त महसूस करेंगे रुके उए काम को पूरा करने के लिए आप पूरी महनत लगा दो आज का दिन आपके लिए बहुती लाबदायक दिन शाबित होने वाला है आज कोई महत्पूर्ण समाचार आपको अवश्य मिलेगा आर्थिक समस्यें हल होंगी रुके उए किसी जमीन जायजाद सम्मंदित कारों में आपको सफलता मिलने के आज योग बन रहे हैं किसी पुराने मित्र से मुलाकात होने से मन बहुती प्रसन रहेगा आज सुक्षिवदाओं जैसी चीजों को खरीदारी में समय व्यत्तित होगा अपनी प्रतिबाँ और चमताओं को समझे इससे आपके व्यत्तित में और अधिक निखार आ जाएगा तथा समाज में आपकी छबी भी निखरेगी आज का दिन व्यस्तता पूर्ण रहेगा काम का बहुत अधिक बोज रहेगा प्रंतु सफलता मिलने से ठकान हावी नहीं होगी और उत्सा आपका बना हुआ रहेगा घर में महमानों के आगमन से मौज मस्ती में भी समय व्यत्तित होगा अपनी योजनाओं को सफल बनाने का आज का दिन बहुती उत्तम है काफी लंबे समय से चली आ रही किसी परिशानी से आज आपको मुक्ती मिलेगी जिससे आप आज खुद को तनाव मुक्त महसूस करेंगे और आर्थिक मामलों में भी ठोस और महत्पपूर्ण निर्णे लाबदायक साबित होंगे दोस्तो समय की चाल आपके पक्ष में है इसका आप आज भरपूर उप्योग करें आपकी भैतर कार्य प्रणाली की वज़े से आप लोगों के समक्ष प्रशंसा का पात्र रहेंगे परन्तु कोई भी काम अथवा योजना की पहले रूप रे का अवश्य बना लें आपके लिए बहुत यच्छ रहेगा दोस्तो अनेक उप्रिकार की सफलता है आज आपको अवश्य ही प्राप्त होने वाली है दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता है दोस्तो अपने क्रोध वे जल्दवाजी जैसे स्ववाव पर आप नियंतन रखें किसी संबंदी या पडोसी के साथ वाद विवाद जैसी इस्तिति उत्पन हो सकती है बहतर होगा कि अपने काम पर आप ध्यान दें दूसरों की फिजूल बातों को नजर अंदाज करें मन में कुछ अनहोनी होनी जैसी आसंका होने का आज भे रहेगा अपने श्ववाव पर नियंत रखें क्योंकि कभी-कभी आपके क्रोध पूर्ण वानी दूसरों को आहत कर देती है साथी संबंदों में भी कटूता आ सकती है दोस्तों आयके संसादनों में कमी रहेगी परंतु खर्चे वर करार रहेंगे इसलिए अपने बजट के अनुशारी खर्च करें कुछ ऐस्वस्तता महसूस करेंगे लेकिन आपका कॉन्फिडेंस आपको एक्टिव बनाकर रखना होगा दोस्तों साथी साथ दूसरों की वज़े से किसी प्रकार की धन हानी भी हो सकती है चचेरे भाई भेनों से अपने संबंदों को खराब ना होने दें इससे अकारण ही तनाव उत्पन हो सकता है कुछ प्रति दून्दी जलन की भावना के कारण आपके लिए कुछ नकार अत्मक वातावरन उत्पन कर सकते हैं और किसी बात को लेकर कहा सुनी भी हो सकती है परंतु जरासी सावधानी आपको परेसानियों से मुक्त रखेगी घर के बड़े बुजर्गों की अव हेलना बिलकुल ना करें कभी कभी लापरवाही और आलस की वज़े से आपके बंतिक कारों में रुकावट आ सकती है साथ ही अपने विचारों में भी लचीलापन रखें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैशी रहनी वाली है दोस्तो विवाहित जीवन में समान जस रहेगा मनोरंजन संबंदी कारों में समय व्यतित होने से परिवार में हास परिहास वे खुसी का माहूल रहेगा परिवारिक वातावरन आज सुखद बना हुआ रहेगा प्रेम संबंदों में भी प्रगड़त आएगी रोमान्टिक माहूल रहेगा निकट संबंदियों के यहां डिनर पर जाने का भी प्रोग्राम आप बना सकते हैं काफी समय बाद घर से निकलना वे लोगों से मिलना जुलना खुसी और इस्फूर्ती प्रदान करेगा परिवारिक वातावरन खुसनुमा रहेगा घर के सभी सदसें एक दूसरे के साथ समय व्यतित करेंगे बाहरी संबंदों से सावधान रहें इनसे मान हानी होनी की भी संभाव ना है परिवार के व्यक्ती आप से कुछ नाराजगी व्यक्त करेंगे क्योंकि काम की व्यस्तता के कारण आप परिवार को समय नहीं दे पा रहे हैं इसलिए उनके लिए भी कुछ समय आप अवश्य निकारें विवाहित संबंदों में कुछ समय से चल रहे तनाव को साथ बैठ कर सुल जाने में सफलता मिलेगी और घर का वातावरन उन्हें शुकद और मधूर हो जाएगा दोस्तो बात कर लेते हैं जब का वैवसाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो आज वैवसाय में प्रोडेक्शन संबंदित कारों में कमी आने से तनाव रह सकता है परन्तु आपकी पेमेंट आने से आर्थिक इस्तिती मजबूत रहेगी इसलिए फिक्र करने की आवश्यक्ता नहीं है किसी उच्छ अधिकारी का शयोग आपके कारों में मन मुताविक सफलता प्रदान करेगा साथ ही कोई बड़ा ओडर भी मिलने की भी आज संभावना है सरकारी, शेवारत, व्यक्तियों के उपर काम का अधिक बोज आज पढ़ सकता है कारे छित्र में कोई भी निर्णे अकेले ना लें बलकि टीम वर्क बना कर काम करें इससे व्यवस्ता उत्तम बनी रहेगी आर्थिक मामलों पर किसी पर अधिक भरोसा ना करें और ना ही किसी प्रकार का समझोता करें दोस्तों व्यवसाय छेत्र में आपको अपनी महनत के अनुरूप बहतर पैणाम हासिल होंगे आज आपके भाग्य का आपको अधिक शयोग प्राप्थ होगा नोकरी पेशा व्यक्ती किशी सरकारी मामलों में फस सकते हैं सावधान रहें व्यवसाय के परिस्तितियां आज अनुकूल बनी रहेंगी अपना पूरा ध्यान बिजनिस पर केंदरित करें किसी बड़े अनुबंद के मिलने की आज संभव ना है व्यवसाय क गति विदियों संबंदित योजनाएं किसी भी बहारी व्यक्ती से आप शेयर ना करें कोई इसका अनुचित उप्योग कर सकता है और ओर्डर संबंदित सभी कारों में पक्के बिलका आप उप्योग करें दोस्तो नौकरी करने वाले जातकों के लिए आज का दिन बहुती लाबदाएक दिन रहने वाला है दोस्तो नौकरी से संबंदित आज आपको बहुती अच्छी खुसकबरी आवस से प्राप्त होंगी जिससे आपको काफी खुसी का अनुबब होगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है दोस्तो गैस और ऐसे डिटी से आज परिशानी रहेगी खान पान में सैयम रखें वेवेस्तित दिन्चरिया रखने की आज आवस शक्ता है स्वास्थ मौसम के बदलाव की वज़े से ठकान अनुबब और कमजोरी महसूस होगी अपना इम्यून सिस्टम स्टॉंग रखें जीहां दोस्तो अपने स्वास्थ को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजा न योग करें वयाम करें स्वास्थ रहें दोस्तो अब बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशे सुपाई क्या है दोस्तो आज आप इश्रान आदि से निर्वत्र होने के बाद एक नार्यल ले जहाँ दोस्तो उस एक नार्यल पर आप शिंदूर से सुवास्थिख बनाएं इसके बाद आप उस नार्यल को अपनी समस्त मनों कामनय मांगते हुए भगवान बजरंग बली जी के चल्डों में अरबित कर दें जहाँ दोस्तो ऐसा करने मात्र से ही भगवान बजरंग बली आपसे बहुत ज़्यादा प्रसन होंगे आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परेशानिया चल रही है या किसी कारण से आपके कोई काम नहीं बन रहे हैं वे सभी परेशानिया खत्म होंगी और आपके समस्थ काम बहुती आसनी से बनती चले जाएंगे और आपको ऐसा करने से अवस्पे ही लाब प्राप्त होगा दोस्तो भगवान बजरंग बली का शिर बाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जैव जरंग बली अवश्चे लिखें